Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को हवन आप नवरात्रि में किस प्रकार से कर सकते हैं ये बताने वाली हूँ। बिना उपले के, बिना कंडे के, आसान विधि से रोज आप इस प्रकार से हवन कर पाएंगे सुबह के समय। तो वही मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो हवन करने के लिए मैंने लौंग, इलायची, हवन सामग्री, घी, एक मैंने सराई ली है। सराई की जगह आप जो बड़ा दिया आता है वो भी ले सकते हैं। इसके बाद कपूर लिया है और गाय का देसी घी लेना है आपको। बताशे लेने हैं जिमाने के लिए, माता को अर्पित करेंगे भोग के रूप में बताशे। एक मैंने हवन के लिए चम्मच ली है, जल लिया है और रोली चावल हमें लेना है। तो ये देखिए, ये पूजा, ये जो हवन है ये आप माता के सामने ही कर सकते हैं। पूजा विधि में मैंने आपको करके भी दिखाया है। तो इस प्रकार से जो हमारा सराई मैंने ली है छोटी सी, आप हवन कुंड हो तो डेफिनेटली हवन कुंड लें, वरना इस प्रकार से आप मिट्टी की सराई आती है जो हम हमारे मटके जो होते हैं उन पर ही ढकी जाती है, तो ये आप ले सकते हैं। अब जो हमारी मिट्टी की सराई है उस पर मैं हल्दी रोली लगा रही हूँ। और अब हम हमारे जो नारियल के, सूखे नारियल के टुकड़े भी आपको लेने हैं, सूखे नारियल के टुकड़े हम रखेंगे। ये सारे में से जो सूखा सामान है ये आप छोटी छोटी डिब्बियों में या कोई मसालदानी हो तो उसमें भरकर रख सकते हैं। तो नौ दिन आप आसानी से जो अपना हवन है वो जल्दी से कर पाएंगे। तो ये देखिए, जो सूखे नारियल थे उनमें कपूर रखकर हम हमारी जोत प्रज्वलित करेंगे। अगर आप इस समय कोई मंत्र बोलना चाहें तो ओम दुर्गाय नमः, ओम गणगण पतये नमः सबसे बोल सबसे पहले बोलकर गणपति जी के नाम की आहुति अर्पित करें और फिर माता दुर्गा के नाम की आहुति अर्पित करें। तो पहले तो पांच आहुति हमने घी की दी है, उसके बाद हम पांच आहुति हवन सामग्री से देंगे। हवन सामग्री आप अच्छे से जांच लें कि उसमें कोई कीड़ा नहीं होना चाहिए। और हवन सामग्री आपको बीच की जो दो उंगलियां होती हैं और अंगूठे, इन तीनों की हेल्प से हमारे हवन कुंड में डालनी है। तो इस प्रकार से हवन सामग्री की पांच आहुतियां देने के बाद अब हम घी की और पांच आहुतियां देंगे। तो इस प्रकार से घी की आहुति देने के बाद अब हम हमारी लौंग का जोड़ा अर्पित करेंगे। तो घी लगाकर लौंग का जोड़ा अर्पित करेंगे और इलायची का भी जोड़ा अर्पित करेंगे। अगर इलायची ना भी हो तो लौंग तो आप ज़रूर से चढ़ाएं। एक लौंग का जोड़ा, यानी एक लौंग के जोड़े में दो लौंग होती है, तो वो आप चढ़ाएंगे तो उतना भी चलेगा। लौंग आपको फूल वाली लेनी है, यानी जिसके ऊपर गोल गोल फूल लगा होता है। इसके बाद सेम तरीके से घी लगाकर मैं नारियल भी अर्पित कर रही हूँ। और अब ये देखिए, पांच नारियल के टुकड़े मैंने अर्पित करे हैं। जो भोग आप अग्नि में अर्पित करते हैं वो साक्षात हमारे भगवान जी को पहुंचता है। तो आप navratri mein havan ज़रूर से करें। तो इस प्रकार से देखिए, इसके बाद हम मिठाई के रूप में बताशा अर्पित कर रहे हैं, क्योंकि माता दुर्गा को बताशा अति प्रिय है। तो इसी प्रकार से आपकी हवन की जो विधि है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब लास्ट में जितनी आहुतियां देना चाहें आप दे सकते हैं।
पाँच, सात, ग्यारह, नौ, इक्कीस, एक सौ आठ जितनी देना चाहें उतनी दे सकते हैं, पर अगर आपको ज़्यादा अमाउंट में देनी है तो आपको फिर बर्तन भी बड़ा लेना होगा और फिर आप उपले वाला करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। लास्ट में आपको तीन बार जल की फेरी देकर अपने हवन को शांत करना है और शांत के बाद आपको हवन में कोई आहुति नहीं देनी है। Thank you very much for watching.